बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं चिकन पॉपकॉर्न, जिसके लिए मैंने लिया है हाफ़ के जी बोनलेस चिकन, जिसको मैंने क्यूब्स की तरह काट लिया है। वन टू कप मैंने यहाँ पे मैदा लिया है, वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर, एक अंडा, one teaspoon paprika powder, one teaspoon garlic powder, one third teaspoon हमने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाला है, half teaspoon chicken powder, one teaspoon white pepper powder, नमक हस्ब ज़रूरत, एक चम्मच सिरका, वन टीस्पून हॉट सॉस और वन टीस्पून सोया सॉस। अगर पेपरिका पाउडर नहीं है तो आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम चिकन लेंगे, उसमें हॉट सॉस, सिरका और सोया सॉस डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम नमक डाल देंगे हस्ब ज़रूरत, और सारे जो हमने ड्राई इंग्रेडिएंट्स लिए थे वो हम इसमें डाल देंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हम दो हिस्सों में तकसीम कर लेंगे। एक हिस्सा जो है वो इसका हम चिकन में डाल देंगे और बाकी जो मसाले हमारे पास बच जाएंगे उसको हम कोटिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे सारे मसाले डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद तकरीबन एक घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रख लेंगे मैरिनेट होने के लिए। यहाँ पे हम एक बाउल में कॉर्नफ्लोर डाल देंगे, साथ ही मैदा भी डाल देंगे और सारे मसाले भी इसमें डाल देंगे और इस मिक्सचर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी कोटिंग रेडी हो गई है। तो इसको हम साइड पे कर लेंगे और आते हैं अपनी नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पे पहले से मैरिनेट किया हुआ चिकन लेंगे और इसको इस मिक्सचर से अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह से इसमें दबाएं ताकि इसके ऊपर कोटिंग अच्छी से हो जाए। ये वाला स्टेप जो है ये हम दो दफ़ा करेंगे, इससे हमारी चिकन का क्रस्ट बहुत ही अच्छा बनेगा। कोटिंग करने के बाद इसको किसी जाली टाइप चीज़ के ऊपर रखें ताकि ये सौगी ना हो और जो एक्स्ट्रा मैदा वगैरह लगा है तो वो भी निकल जाए। ये देखिए यहाँ पे इस तरह से इसका निकल गया है मैदा। ऑयल यहाँ पे हमारा मीडियम हॉट है तो ये पॉपकॉर्न चिकन हम इसमें डाल देंगे। एक से दो मिनट तक इसको हम हिलाएंगे नहीं ताकि इसका क्रस्ट अच्छी तरह से बन जाए। अब एक से दो मिनट के बाद इसमें आप चम्मच चलाएं ताकि ये इवनली कुक हो जाए।
अब इस स्टेज पे आप इसको निकाल के और ठंडा करके इसको ज़िप लॉक बैग में डाल के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। और जब कभी बनाना हो तो इसको निकाल के पाँच से छः मिनट के लिए फिर से फ्राई करें। तो यहाँ पे पॉपकॉर्न चिकन जो है वो रेडी हो गया है। पाँच से छः मिनट के बाद ये अच्छी तरह से फ्राई हो गया था तो अब इसको हम निकालेंगे। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। खुश रहे और खुशियाँ बांटते रहे, दुआओं में याद रखें। नेक्स्ट टाइम के लिए अल्लाह पामान।